हेलो फ्रेंड्स तो आज हम एक नई पोएम देखने जा रहे हैं tiger in the zoo और ये पोएम अपने आप में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। अब tiger in the zoo what do you mean by इसमें तो हमें इतना पता लग रहा है कि एक टाइगर जो ज़ू में है, बस इसमें इस पोएम की टाइटल में हमें इतना पता चल रहा है कि एक टाइगर है, उसको ज़ू में कैद होगा और उसके बारे में ही कुछ लिख दिया होगा। लेकिन साथ ही साथ इसमें कॉन्ट्रास्ट ऑल्सो है। क्या है वो कि एक टाइगर जो ज़ू में है और एक जो जंगल में है, चलते फिरते आपको रास्ते में मिल जाए तो उसमें मतलब उसमें और उसमें क्या डिफरेंस है? एक जो ज़ू में है और एक जो जंगल्स में है, ठीक है? तो हम ये देखेंगे। तो सबसे पहले स्टेंजा पे चलते हैं। His stalks in his vivid stripes, the few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. सबसे पहले हमें बता रहे हैं, देखिए सबसे पहले स्टॉक्स का क्या मतलब होता है? चलना, मूव, मूव स्लोली, स्लोली, ठीक है, मूव स्लोली, धीरे धीरे चलना। In his vivid stripes, vivid stripes क्या है? ये जो आप इसकी धारियाँ देख रहे हो ना, ब्लैक ब्लैक, इसे हम बोलते हैं विविड स्ट्राइप्स, ठीक है। तो वो बोल रहा है कि वो धीरे धीरे अपनी धीमी कदमों में वो अपने ये जो टाइगर है उसको इंडिकेट किया गया है उसकी धारियों से, ठीक है। तो he stalks in his vivid stripes, तो वो धीमी धीमी कदमों से चलता है अपनी उन धारियों के साथ, ठीक है। The few steps of his cage, यानी कि इससे केज से हमें पता लग रहा है कि वो जू में नहीं है, I mean sorry I mean उस वो जंगल में नहीं है, वो कहाँ पर है? वो जू में है। कहाँ पर है? जू में है। केज तो जू में ही होगा ना, जंगल में थोड़ी होगा। तो केज से हमें इंडिकेट कर रहा है कि जो फर्स्ट स्टेंजा है ये क्या कर रहा है कि ये जू में है, यानी कि एक केज में बंद है, लॉक्ड है, ठीक है। He the few steps of his cage, अब आपने अगर आप जू गए होगे तो देखा होगा वहाँ पे केज कितना छोटा सा होता है टाइगर एंड ऑल के लिए। तो वो बोल रहे हैं कि वो सिर्फ कुछ ही कदम ले सकते हैं। और अगर आप देखो कि जू में तो वहाँ पर बहुत ही छोटा सा एक सेल होगा, मतलब केज होगा, जिसमें एक टाइगर बंद होगा, या तो वो बैठा होगा या तो इधर उधर घूम रहा होगा। लेकिन आप जंगल में जाओ तो जंगल में आपको दौड़ता हुआ शेर और बहुत ज़्यादा दूर तक भागता हुआ नजर आएगा। ऐसे नहीं कि वो छोटी से ग्राउंड के या छोटी सी एरिया में ही वो रहेगा, नहीं, वो पूरा जंगल को इधर उधर घूमता है, लेकिन केज में ऐसा नहीं है। तो बोल रहे the few steps of his cage, मतलब वो सिर्फ कुछ स्टेप्स ले सकता है अपनी केज में। On pads of velvet quiet, अब इसमें वेलवेट क्या है? एक सॉफ्ट कपड़ा, जिसको इंडिकेट किया है टाइगर के पोस्ट से, मतलब कि उसके जो पैर होते हैं, ठीक है, उससे कहा गया है कि वेलवेट क्वाइट, मतलब वो चलता है, कैसे चलता है वो एकदम सॉफ्ट, उसके जो पैर के नीचे के है ना वो बिल्कुल वेलवेट क्लॉथ की तरह सॉफ्ट होते हैं, जिससे वो चले तो एकदम आवाज़ आती ही नहीं है, बिल्कुल क्वाइट, कुछ जैसे कोई आ ही नहीं रहा है ऐसी आवाज़ आती है, ठीक है।
In his quiet range quiet का और रेंज का क्या मतलब है? बताओ। क्वाइट मतलब शांत रेंज मतलब एंगर सप्रेस्ड एंगर ठीक है? सो क्वाइट मतलब होता है शांति से वो जो है मतलब अपने गुस्से को एक तरीके से कह लो, अपने गुस्से में, अपने गुस्से को अपने अंदर ही बसा कर बैठा हुआ है। उसने वो बाहर नहीं निकाल रहा है क्योंकि वो केज में है और जब लोग आते हैं तो वो कुछ कर नहीं सकता, वरना जंगल में अगर हम हम मिल जाएं उसको तो क्या हाल होगा वो हम नेक्स्ट भी एक पोएम है उसमें देखेंगे, ठीक है। इन his quiet range, तो इसमें बता रहे हैं कि वो शांति से जो भी अपना एंगर है वो खुद अपने अंदर रखता है। तो सबसे इस पूरी इसमें क्या है स्टेंजा में कि एक tiger है जो अपना धीरे धीरे चलता है, किसमें, केज में, on pads of velvet quiet, और वो भी सॉफ्ट पोज के साथ, इन his quiet range, ठीक है। सो ये फर्स्ट स्टेंजा है। Now let's go to the second stanza. Now next stanza, he should be lurking in a shadow, sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. तो कह रहे हैं कि जो एक tiger है वो लर्किंग का क्या मतलब होता है, हाइडिंग। शेडो का मतलब तो पता होगा, परछाई। तो he should be lurking in a shadow, यानी कि वो छुपता है किसके पीछे, शेडो के पीछे। स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, वो क्या करता है कि जो लॉन्ग ग्रास है, लंबी लंबी घासें हैं, उसके पीछे रहता है। जैसे आप इस पिक्चर में भी देख सकते हो कैसे वो एक पीछे अपने उसी तरीके की घास के पीछे छुपा है कि उसको देख भी ना पाए उसको। अगर और अगर किसी ने नहीं देखा, यानी कि जो प्लम्प डियर है, मोटा फैटी सा डियर है, उस वो सामने से गुजरता है तो वो उसको खा सकता है, ताकि वो, इसीलिए वो क्या करता है, या तो घास के पीछे होगा या तो वो नियर the water hole होगा, यानी कि जहाँ पर जो प्लम डियर्स हैं वो पास करे, मतलब जाए वहाँ से, ताकि वो उनको खा पाए, क्योंकि अगर वो पानी पीने आएंगे तो वो उन, उनको खा लेगा। इसलिए वो कह रहे हैं कि near the water hole where plump deer pass, ठीक है। तो इसमें बता रहे हैं सेकेंड स्टेंजा में ये कंक्लूजन निकल रहा है कि एक tiger है जो क्या करता है, sliding through long grass lurking in a shadow, वो घासों के पीछे, sorry hiding in the shadow, मतलब कि वो शेडो के पीछे छुपता है और लॉन्ग ग्रास के पीछे धीरे धीरे धीमी आवाज़ में चलता है। और और कहाँ मिलता है वो ज़्यादातर, या पानी के आसपास मिलता है जहाँ पर प्लम डियर पास करे और वो उसको खा ले, ठीक है। Now let's go to the third stanza. Now in third stanza, he should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorizing the villagers. अब बोल रहे हैं कि <clears throat> snarling मतलब क्या होता है, एक वार्निंग साउंड, एक एग्रेसिव साउंड, बहुत मतलब किसी को वार्न कर रहा है वो, जैसे कौन कर रहा है, tiger. लेकिन अब हमें पता चला कि फर्स्ट स्टेंजा में एक tiger जो जू में है, केज में है, उसके बारे में रिप्रेजेंट किया गया, और सेकंड स्टेंजा में एक tiger जो कहाँ है, जंगल में है, उसको रिप्रेजेंट किया गया। अब ये थर्ड वाले में हम इसको पढ़ के देखते हैं, तब पता लगेगा कि ये कहाँ के बारे में होता है। He should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorizing the villager. मतलब कि वो जंगल के बारे में बता रहे हैं, मतलब जो जो tiger जंगल में है। He should be snarling around houses. एक tiger जो वार्निंग साउंड देता है, कहाँ? जो जंगल के आसपास घर हैं, ठीक है, उधर आवाज़ देता है, वार्निंग साउंड देता है। Baring his white fangs his claws. तो इसमें देख सकते हो इसके टूथ जो है कितने शार्प हैं, इसको ही कहा गया है वाइट फैंग his clause, जो अपने बहुत ही डरावने से जो टीथ है वो दिखाता है और जब वो वार्निंग साउंड देता है। टेरराइजिंग the villagers, ताकि जो विलेजर्स हैं वो डरें, ठीक है। लेकिन अगर आप जू में देखो तो आप बल्कि उनसे डरा के चले जाते हो, राइट। तो अगर आप जंग अगर आप जंगल में जाओ तो फिर पता लगेगा कि वो जो है वो कितना खतरनाक है, जू में इतना नहीं लगता है, ठीक है। तो सर थर्ड स्टैंजा में ये कंक्लूजन निकल रहा है कि वो जो है जंगल में एक वार्निंग साउंड देता है विलेजर्स को, किसके साथ? अपने जो टूथ हैं, वाइट टूथ हैं उसके साथ, ठीक है। Now let's go to the fourth stanza. Now in fourth stanza, but he locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitors. अब लोग कंक्रीट सेल से आपको क्या मतलब लग रहा है, क्या लग रहा है कि वो कहाँ होगा, जंगल में होगा? केज बता रहा है कि वो कहाँ है, जू में है, ठीक है, एक सेल में, केज में बंद है। तो he locked in a concrete cell, concrete का सेल का मतलब ही उनका केज से है, ठीक है। His strength behind bars मतलब जितनी भी उसमें ताकत है वो सब बार्स के पीछे है। कहाँ है? बार्स के पीछे। बार्स मतलब ये ये जो आप देख पा रहे हो ना, इसको बोलते हैं बार्स, ठीक है। Stalking the length of his cage, stalking का क्या मतलब है? फर्स्ट स्टेंजा में मैंने बताया था, स्लोली स्लोली मूव करना, ठीक है। लेंथ ऑफ his cage मतलब वो उतनी सी केज में वॉक कर पाएगा और वो एक्स्ट्रा कर ही नहीं पाएगा क्योंकि केज ही छोटा सा होता है जिसमें ही वो वॉक कर पाता है। इग्नोरिंग विजिटर्स, विजिटर्स को वो इग्नोर करता है, उनको नहीं देखता है। लेकिन अगर आप, आप उसको जू में मिलता है, I am saying it again, अगर आपको जू सॉरी जंगल में मिलता तो फिर कुछ अलग ही बात होती। Now let's go to the last stanza. In the last stanza, he hears the last voice at night, the patrolling cars, and stare with his brilliant eye at the brilliant stars. तो वो बोल रहे हैं कि ये ये सबसे पहले तो बताओ ये स्टेंजा किसके बारे में इंडिकेट कर रहा है? ये स्टेंजा इंडिकेट कर रहा है कि एक tiger जो जू में कैद है। तो वो बोल रहे हैं कि लास्ट वॉइस वो क्या सुनते हैं, पेट्रोलिंग कार्स की। पेट्रोलिंग कार्स क्यों आती है रात को? कि हाँ सारे विजिटर्स जा चुके हैं या नहीं, वो एक बार घूमने आते हैं वहाँ पे कि हाँ ठीक है सब लोग जा चुके हैं या नहीं, देखने आते हैं वो लोग। And stares with his brilliant eyes at the brilliant stars, वो अपनी ब्रिलियंट आइज को और ब्रिलियंट आइज की जो tiger की है उसको ब्रिलियंट स्टार्स के साथ इंडिकेट इसलिए किया गया है क्योंकि जो टाइगर्स होते हैं, सॉरी जो स्टार्स होते हैं वो शाइनिंग होते हैं और जो उसके टाइगर्स की आंखें होती है वो भी रात के वक्त शाइन करती है। That's why इसको बोला है brilliant eyes and brilliant stars. जो वो क्या करते हैं कि अपनी ब्रिलियंट आइज के साथ उन पेट्रोलिंग कार्स को देखते हैं और At the brilliant stars वो क्या करते हैं अपनी ब्रिलियंट आइज़ के साथ शाइनिंग आइज़ का ग्लोइंग आइज़ के साथ उन स्टार्स को देखते हैं। वो क्यों देखते हैं? इस पर एक क्वेश्चन भी है। वो इसलिए देखते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि वो जो स्टार्स एकदम फ्री हैं तो टाइगर को भी फ्री होना है और फ्री होने के लिए वो कहाँ जाना चाहेगा? वो जंगल में जाना चाहेगा क्योंकि jungle is a home for him क्यों वही उनका घर है, ना कि ज़ू। ज़ू उनका घर नहीं है, चाहे उन्हें सब कुछ वहाँ पे मिलता हो, लेकिन ज़ू उनका घर नहीं है। जो उनका घर है वो वहीं पे रहना चाहेगा। और स्टार्स का क्या है, इनहेबिटिंग प्लेस में है वो, लेकिन जो जो टाइगर है उस हिसाब से उसको जंगल में रहना चाहिए, ना कि केज में। तो इससे ये पता लगता है हमें, ठीक है। तो अब आपको क्या काम करना है, आपको कमेंट सेक्शन में इस टाइगर के पोएट का नाम लिखना है, और अगर आपको याद है तो आप बिना देखे लिखोगे and just think about it. और इस चैप्टर के कोई भी क्वेश्चन आंसर में कोई भी डाउट होगा तो मुझसे ज़रूर पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में। कोई भी किसी भी लाइन में भी प्रॉब्लम होगी तो पूछ लीजिएगा। ओके, now let's आप मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, thank you.